दोस्तों UP triple S C lekhpal supreme court update बिल्कुल आपके बीच में लगातार अगर देखा जाए, आप सभी के बीच में सुप्रीम कोर्ट में 22 मार्च यानी आज के डेट में एक बड़ी सुनवाई लगी हुई है। आपको पता है आपके लेखपाल भर्ती पर जितने भी court cases Allahabad high court में चल रहे थे वो सारे के सारे फिनिश हो गए हैं, लेकिन अब आपका एक केस फाइनली बचा हुआ है 22 मार्च यानी आज के डेट में। जैसा कि देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से बिल्कुल लाइव हम आपके बीच में दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। जो भी सूचनाएं हैं हम पल पल के अपडेट्स चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। डायरी नंबर इक्यावन आठ सौ सतहत्तर ऑब्लिक 2023 कोर्ट संख्या 11 में फाइनली आपकी सुनवाई है, ठीक है। और यहाँ से देखिए आज की सुनवाई बिल्कुल शुरू हो चुकी है, लेकिन वर्तमान की स्थिति क्या है हम आपके बीच में बताएंगे। तुषार मेहता सर क्या बोले हैं, आपको पता है तुषार मेहता सर जो याची पक्ष की तरफ से अधिवक्ता हैं, ठीक है, उनकी तरफ से क्या कुछ बयान निकल कर आ रहा है, वरिष्ठ अधिवक्ता का बयान है। तो फाइनली इन सभी मुद्दों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों मैं हूं संजय, आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मैं निवेदन करूंगा कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर जरूर करेंगे। जैसा कि इधर आप देख पा रहे हैं सारे अपडेट्स को, हाँ, जो है टाइम देख पा रहे हैं साढ़े दस बजे आपकी कोर्ट केस बैठने थे और फाइनली कोर्ट बैठ भी चुकी है। और यहाँ देख लीजिए सबसे ऊपर नज़र आ रहा है कोर्ट नंबर 11 में फाइनली आपकी सुनवाई भी होना सुनिश्चित हुआ है। और वर्तमान समय की अपडेट्स यहाँ से ये ये सब देख सकते हैं, जो मिसलेनियस दो सौ सड़सठ ऑब्लिक दो हज़ार तेईस करके, सॉरी दो हज़ार चौबीस करके श्रीधर यादव एंड अदर्स जो है, ये सारी चीज़ों को आप देख पा रहे हैं। बाकी इधर भी आप देख लीजिए ये दोनों आपस में कनेक्टेड हैं, ठीक है, इधर देख सकते हैं। यानी आप जो पूछ रहे हैं भैया क्या आज मामले का निपटारा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, तो जो वरिष्ठ अधिवक्ता की तरफ से ये बयान किया जा रहा है कि 100% आपके मामले आज के डेट में निपट जाएंगे, ठीक है। अच्छा, वर्तमान की अगर हम सुनवाई की अपडेट बताएं तो तुषार मेहता सर किसी मामले की जमानत अर्जी को लेकर जो है कोर्ट में हाजिर हो रहे हैं। आ, इस केस के बाद तत्काल फाइनली आपके कोर्ट केस की सुनवाई होगी, ठीक है। आ, ये वर्तमान समय की अपडेट्स आपके बीच में है। तुषार मेहता सर किसी जमानत मामले को लेकर कोर्ट में हाजिर हुए हैं। अगला जो मामला है वो आपका लगा हुआ है। तत्काल इसके बाद जैसे ही ये मामला आपका खत्म होता है तत्काल तुषार मेहता सर ही आपकी तरफ से जो है लेखपाल मामले को लेकर जो फाइनली आपके कोर्ट केसेस हुए हैं उसे निस्तारित करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल के लिए जो भी होगा जैसा भी होगा चैनल के माध्यम से आप सभी आ, को हम इन्फॉर्म जरूर करेंगे। फिलहाल के लिए वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और लगातार आप कह रहे हैं कि भैया क्या मार्च में नियुक्ति पत्र मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा, बिल्कुल 100% उम्मीद तो यही है कि मार्च के लास्ट तक जाते जाते, हालांकि लास्ट लगभग हो ही चुका है, ठीक है, लास्ट तक जाते जाते आपका जो नियुक्ति पत्र है कुछ न कुछ उसके संदर्भ में सूचनाएं जरूर आ जाएंगे कि हाँ आपका नियुक्ति पत्र कब मिलेगा कब नहीं मिलेगा। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks, धन्यवाद।